नमस्कार दोस्तों, चलिए देखिए आज जो पीईटी का जो फर्स्ट पेपर जो हुआ है फर्स्ट शिफ्ट में, उसका पेपर जो है आज अभी उसकी आंसर शीट मैच करते हैं, देखिए क्या क्या है। ठीक है, देखिए इसमें जो मैथ के क्वेश्चन और DI के क्वेश्चन है उसका मैं वीडियो एक दूसरा बना के वो मैं अभी आपको थोड़ी देर में प्रोवाइड करा दूंगा। ठीक है, तब तक जो है हम लोग इसकी हिंदी, इंग्लिश, जीएस और करंट और ये सारी चीज़ें देखते हैं। ठीक है, चलिए देखते हैं कि कहाँ से। देखिए ये चौथा क्वेश्चन जो है ये कह रहा है कि पादप कोशिका भित्ति निम्नलिखित में से किससे बनी होती है। ठीक है, देखिए जिस भी बच्चे का ये पेपर है, ठीक है, जिस भी बच्चे का ये पेपर जो मुझे मिला हुआ है उसने बिल्कुल सही लगाया। ये क्या होती है? सेलुलोज होती है। क्या होती है? सेलुलोज। ठीक है, चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन देखिए मैथ का है। ये मैंने आपको बताया है कि मैथ का पेपर मैं अभी थोड़ी देर में मैथ, रीजनिंग और DI तीनों चीज़ें मैं सॉल्व करके आपको तुरंत प्रोवाइड करा दूंगा अभी। चलिए पहले बाकी सारे क्वेश्चन देखते हैं। लिखा है किस शब्द, किस विकल्प में सही विलोम युग्म है। ठीक है, देखिए इसमें पहला जो है नूतन पुरातन, यही इसका सही आंसर हो जाएगा, बाकी इसके जो है कोई भी नहीं है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। फिर आठवां क्वेश्चन कह रहा है ख्याली पुलाव पकाने का अर्थ क्या होता है। देखो ख्याली पुलाव पकाने का पकाने का जो अर्थ होता है वो ये होता है कि अपने मन में ही सारी चीज़ें गढ़ लेना, यानी कि असंभव बातों की भी कल्पना कर लेना, वो सब क्या करते हैं, ये ख्याली पुलाव में आते हैं। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। फिर ये कह रहा है महर्षि शब्द का सही संधि विच्छेद बताइए। देखिए जो महर्षि शब्द का सही संधि विच्छेद जो है वो मैंने आपको जब संधियों वाला जो अपना चैप्टर कराया था मैंने उसमें साफ साफ बिल्कुल बहुत अच्छे से पढ़ाया हुआ था, महा प्लस ऋषि हो जाएगा। तो ये चौथा क्वेश्चन जो है नवे का चौथा सही हो जाएगा। फिर देखिए दसवां क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है किस विकल्प में शब्द युग्म का अर्थ भेद सही नहीं है। ठीक है, जैसे अनिल अनल ये लिखा हुआ है तो अनिल सही नहीं पूछा, उसने नहीं पूछा है। ठीक है, ये ध्यान रखना है हमको कि उसने क्या पूछा है, उसने नहीं पूछा है। ठीक है, देखिए अनिल हवा, अनल आग होती है, अंश हिस्सा होता है, अंश जो होता है कंधा होता है, अपेक्षा जो होता है वो आशा होता है, उपेक्षा निरादर होता है, या जो उसकी मतलब एक तरीके से बेइज्जती करना, ये सारी चीज़ें। फिर चौथा ऑप्शन दे रखा है अवलंब, अविलंब जो है वो आधार नहीं होता है, अविलंब ये नहीं होता है, तो ये चौथा ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए देखते हैं। फिर कह रहा है किस विकल्प में सभी शब्द परस्पर पर्यायवाची हैं। ठीक है, देखो फिर लिखा हुआ है पर्वती, पार्वती, रुद्राणी और भवानी, ये जो है हमारी क्या है, सब जो है एक ही जो है वो देवी के कह सकते हैं कि ये क्या है, देवी के जो दुर्गा जी होती हैं उन्हीं के हैं, या पार्वती के जो हैं, ये सारे के सारे पर्यायवाची शब्द हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्या कह रहा है।
देखिए फिर ये पैराग्राफ है, ठीक है, और ये पैराग्राफ जब आप लोगों ने किया होगा तो इसको पढ़ा तो होगा ही, ठीक है। चलिए तो इसके सीधे फिर हम लोग आंसर पे चलते हैं कि देखते हैं इसका आंसर क्या है और ये क्या बता रहे हैं। लिखा है was Caroline's brother an outdoor type. तो जो पैराग्राफ है इसके हिसाब से इन्होंने जो पूछा है उसके हिसाब से इसका आंसर नो हो जाएगा, ठीक है। जैसे देखिए जब जिस बच्चे ने भी ये किया है बहुत अच्छे से उसने बिल्कुल पेपर को सॉल्व किया है, ठीक है। चलिए देखते हैं इसका आंसर क्या हो जाएगा। इसका आंसर नो हो जाएगा और जिसने भी ये, जिसका भी पेपर है उसने बिल्कुल सही लगाया है। चलिए आगे देखते हैं। फिर आगे क्या कह रहा है, where were the squads collected. तो देखो ये जो है तेरहवां क्वेश्चन, जब हम लोग ये इसके पैराग्राफ को पढ़ेंगे तो ये हो जाएगा फॉर बेटिंग, तो ये चौथा ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं चौदहवां क्वेश्चन क्या कह रहा है। देखिए ये रीजनिंग है, मैंने आपसे बोला है कि मैं मैथ और रीजनिंग और DI ये तीनों चीज़ें मैं आपको बिल्कुल अच्छे से और समझा के बिल्कुल कराऊंगा कि तो आपको जिसमें उसमें कोई भी चीज़ की गलती ना हो, ठीक है। चलिए रीजनिंग के लिए आगे बढ़ते हैं। फिर लिखा है गिव सिनोनियम, ठीक है, और फॉर द वर्ड पार्शियल। देखिए जो पार्शियल मतलब होता है इनकम्प्लीट होता है, यानी कि अधूरा है होता है। एक, एक तरीके से ये कह सकते हैं कि पार्शियल का मतलब इनकम्प्लीट, अधूरा या छूटा हुआ, इस तरीके से। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, इनकम्प्लीट हो जाएगा। देखिए फिर अठारहवां क्वेश्चन क्या कह रहा है, चूज द करेक्ट एंटोनियम, ठीक है। देखो डिसअपॉइंटमेंट यानी कि मतलब एक तरीके से ये कह सकते हैं, ठीक है। देखिए जो डिसअपॉइंट होता है इसकी इसकी मीनिंग होती है जो हमारे आशा के अनुरूप ना हो, जैसा हमने सोचा था वैसा ना हो, यानी कि निराशा हो जाना या हाँ हताश हो जाना, इस तरीके से। तो देखो उसका जो अपोजिट यानी कि विलोम हो जाएगा, जब हम हताश हो गए, जब हम निराश हो गए, या जो हमने सोचा था वो नहीं हुआ, तो इस तरीके से, तो यानी कि सेटिस्फाई हो जाएगा, जो चीज़ हमने सोची उस तरीके से हो गई, या जो हम चाहते थे वही हो गई, तो इसलिए हम सेटिस्फाई हो गए, तो इसका मीनिंग सही ये हो जाएगा, ठीक है। फिर उनतीस नंबर उन्नीस नंबर कह रहा है give one word sub substitute for the practice of writing comma editing and या और कंपाइलिंग डिक्शनरी। देखिए इस सीधी सी बात समझिए, लास्ट में उसने कह दिया है कि कंपाइलिंग कंपाइलिंग डिक्शनरी, जो डिक्शनरी बनाता है वो लेक्सिकोग्राफर होता है, ठीक है। डिक्शनरी बनाने वाले को हम लोग लेक्सिकोग्राफर कहते हैं, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। देखिए फिर हमारा जो है वो रीजनिंग का ही पार्ट आ गया है, और रीजनिंग का पार्ट मैं आपको आराम से बिल्कुल इत्मीनान से और बहुत अच्छे से ये क्वेश्चन आपको इतने अच्छे से समझाऊंगा कि जो है आप लोग बिल्कुल दिमाग में कंठस्थ हो जाएगा, आप दोबारा से कभी उसे भूलेंगे ही नहीं।
ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन जो है वो कह रहा है हमसे कि अगस्त 2022 में पहली अंडर वाटर मेट्रो जो है उसका उद्घाटन कहाँ किया गया है। देखिए जब ये जो है करंट का बहुत अभी अग-, जल्दी का ही अगस्त का ही देखिए क्वेश्चन है, उसमें लिखा भी है, और ये अगस्त में ही अभी जिसने भी अगस्त जो अभी करंटली जो क्वेश्चंस जो हैं वो नहीं देखे हैं तो उससे ये नहीं हो पाएगा। देखिए इस बच्चे ने जो है गलत कर दिया है, वो कोलकाता का है, ठीक है। ये जो, जो मेट्रो का उद्घाटन जो किया गया है अंडर वाटर, ये हमारा कोलकाता में किया गया है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। फिर कहा जा रहा है तेईसवें क्वेश्चन में निम्नलिखित में से किस देश के वैज्ञानिकों ने पहला कृत्रिम भ्रूण तैयार किया है। देखो ये जो कृत्रिम भ्रूण तैयार किया है ये इजराइल ने तैयार किया है, ठीक है। ये भी जुलाई का ही क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। फिर चौबीसवां क्वेश्चन कह रहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने निम्नलिखित में से किस राज्य में आई आई बी एक्स यानी कि India international bullion exchange launch किया। देखिए जब मैंने जो अपनी करंट की कोशिश जो, अ, वीडियो डाला हुआ था, आप लोगों ने खैर उस पर जो है रिस्पांस नहीं दिया, कोई नहीं, वो तो खैर अलग की बात है, लेकिन जब मैंने वीडियो डाला तो उसमें मैंने ये क्वेश्चन कराया हुआ है और ये इसका आंसर सही है गुजरात, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। पच्चीसवां क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित में से किस देश ने अगस्त 2022 में ताइवान के आसपास अपना अब तक का सबसे बड़ा सैन्य अभ्यास किया है। तो देखिए जो अब तक का जो सबसे बड़ा सैन्य अभ्यास जो ताइवान ने, ताइवान के जो है आसपास जो किया है वो किया है चीन ने, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। फिर लिखा है भारतीय, सॉरी, चलिए पढ़ते हैं अगला क्वेश्चन। लिखा है भारतीय सेना ने जुलाई 2022 में खाली जगह नामक एक अखिल भारतीय उपग्रह संचार अभ्यास का आयोजन किया है। देखो ये जो अभ्यास का जो आयोजन किया है वो स्काई लाइट का किया है, ठीक है। ये याद रखिएगा, ये स्पेस लाइट का नहीं है, ये याद रखिएगा स्पेस लाइट और स्काई लाइट जो है ये दो अलग अलग चीज़ें हैं और ये जुलाई का क्वेश्चन है, ठीक है। फिर चलिए आगे देखते हैं। कह रहा है भारत के किन दो शहरों के बीच अकासा एयर की पहली उड़ान भरी गई। तो देखिए ये पहली जो उड़ान भरी गई तो वो मुंबई तथा अहमदाबाद के बीच भरी गई थी, ठीक है। तो मुंबई से अहमदाबाद के बीच भरी गई है, ठीक है। अहमदाबाद से लखनऊ मत टिक कर दीजिएगा आप लोग, अगर टिक भी किया होगा तो फिर वो गलत हो जाएगा। फिर लिखा है आज़ादी का अमृत महोत्सव के तहत बढ़े चलो अभियान निम्नलिखित में से किस केंद्रीय मंत्रालय द्वारा शुरू किया गया। तो देखिए ये इस तरीके के प्रोग्राम जो भी होते हैं ये सांस्कृतिक मंत्रालय हमारा जो है वो शुरू करता है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। फिर निम्नलिखित में से कौन सा पड़ोसी देश नहीं है। देखो ये तो आपको पता होना चाहिए कि कौन सा पड़ोसी देश नहीं है। देखिए चीन, उसके साथ भी हमारी सीमा लगती है, म्यांमार भी हमारा पड़ोसी है, मालदीव भी। यूएई जो है ये हमसे काफ़ी दूर है, ठीक है।
ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। फिर निम्नलिखित में से किस आईआईटी ने भारतीय भाषा प्रौद्योगिकी को आगे बढ़ाने के लिए ए फोर्टीन भारत में नील नीले कड़ी केंद्र की शुरुआत की है? देखिए, जब मैंने ये क्वेश्चन अपने करंट वाले कराए थे उसमें मैंने आईआईटी से रिलेटेड बहुत क्वेश्चन कराए हैं और ये उसी में से एक क्वेश्चन है। और मैंने वहाँ पे भी बताया था कि आईआईटी से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन बन रहे हैं ये सारे के सारे बहुत इंपॉर्टेंट हैं। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? आईआईटी मद्रास। चलिए फिर केंद्रीय मंत्री किस केंद्रीय मंत्री की अध्यक्षता में चंडीगढ़ में नशीली दवाओं की तस्करी, राष्ट्रीय सुरक्षा पर एक राष्ट्रीय सम्मेलन आयोजित किया गया? देखो केंद्रीय मंत्री, किस केंद्रीय मंत्री की? तो देखो ये नशीली दवाओं वगैरह को जो भी है ये किया गया है अमित शाह की अध्यक्षता में, या कह सकते हैं कि अमित शाह ने उसमें पार्टिसिपेट किया था। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। फिर कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा राज्य भारत में पहला हर घर जल प्रमाणित राज्य बन गया है? देखो ये क्वेश्चन इत, मतलब इम्पोर्टेंट इतना है कि क्या बताया जाए कि जब भी मैंने करंट कराया था तो मैंने उसमें एक ये वन लाइनर में अपना कराया था, और ये मैंने ये जो ऑब्जेक्टिव को करंट भी कराई थी उसमें भी मैंने ये क्वेश्चन बताया हुआ है, और ये एनटीपीसी में आया हुआ क्वेश्चन है। ठीक है, तो ये जो है ये प्रमाणित राज्य बन गया। गोवा एक ऐसा राज्य है जो हर घर जल उसने पहुँचा दिया है। चलिए आगे देखते हैं। अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस हमसे पूछा गया है कि कब होता है। तो देखिए जितने भी दिवस थे वो आपको याद करने चाहिए थे, अगर नहीं याद है तो आपसे गलत हो जाएगा। अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस 22 मई होता है। ठीक है, फिर निम्नलिखित में से कौन सा विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप है? तो देखो सबसे बड़ा नदी द्वीप तो माजुली, जो माजुली द्वीप है ये हमारा सबसे बड़ा द्वीप है। ठीक है, फिर निम्नलिखित में से हंगरी की राष्ट्रीय मुद्रा क्या है? देखो हमसे हंगरी की राष्ट्रीय मुद्रा पूछी गई है, तो जो हंगरी की राष्ट्रीय मुद्रा है वो हंगेरियन फोर्टिंग होत, फोर्टिंग होता है, फोर्ट फोरिंट होता है। ठीक है, हंगरी फोरिंट होता है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। स्वतंत्रता के बाद भाषा के आधार पर बने भारत के पहले राज्य का नाम बताइए। देखो स्वतंत्रता के बाद भारत के जो पहला राज्य बना था जो भाषा के आधार पर, वो बना था हमारा आंध्र प्रदेश। और ये कब बना था? ये बना था हमारा एक अक्टूबर, एक अक्टूबर, ठीक है, एक अक्टूबर और उन्नीस सौ तिरपन में इसकी जो है स्थापना हुई थी, या ये भाषा के आधार पर बनने वाला पहला राज्य था। लोकसभा पद धारण करने के लिए जो हमसे न्यूनतम आयु पूछी गई है वो कितनी होती है? तो देखिए लोकसभा के लिए ये होती है हमारी 25 वर्ष। कितनी होती है? 25 वर्ष। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं।
चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए आज थोड़ा सा दिन में मुझे वीडियो रिकॉर्ड करना पड़ रहा है, तो थोड़ा सा ये शोर शराबा ये ज़्यादा आ रहा है, तो इसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगा। और इसका मैं कुछ कर भी नहीं सकता हूँ क्योंकि रास्ते चलते हुए लोगों को तो मैं मना नहीं कर सकता हूँ, क्योंकि वो गाड़ियाँ निकलेंगी और सारी चीज़ें तो ये होंगी ही, ठीक है। चलिए अड़तीसवां क्वेश्चन देखते हैं। उसने पूछा है U N F C C C का अर्थ निम्नलिखित में से क्या है? तो देखिए इसका अर्थ होता है United Nations Framework Convention on Climate Change होता है, ठीक है। इसका सही आंसर क्या होता है? ये बी वाला। चलिए आगे देखते हैं। देखिए नौटंकी किस राज्य का लोक नृत्य है? तो ये उत्तर प्रदेश का लोक नृत्य है, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय कहाँ है? तो देखो जो अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय है वो हमारा स्विट्जरलैंड में है। कहाँ है? स्विट्जरलैंड में, ठीक है। फिर निम्नलिखित में से किसने प्रसिद्ध पुस्तक पावर्स ऑफ द माइंड लिखी है? देखिए इसने गुलजार टिक किया हुआ, गुलजार नहीं है, ये स्वामी विवेकानंद की लिखी हुई किताब है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। चलिए देखिए फिर आगे क्वेश्चन दिया है ज्ञान राशि के जो जो बयालीस से छियालीस तक ये को उदाहरण दिया है, ज्ञान राशि के संचित को, को ही साहित्य कहा जाता है। साहित्य जहाँ समाज को प्रभावित करता है, ठीक है। ये पैराग्राफ दिया है हमारा साहित्य के ऊपर, इसको आप लोग पढ़ लीजिएगा, ठीक है। आपने तो पढ़ा ही होगा, खैर जिन्होंने भी पेपर किया है। चलिए इसके क्वेश्चन देखते हैं कि क्या कह रहा है और उसके आंसर क्या क्या है, ठीक है। चलिए बयालीसवां क्वेश्चन जो कह रहा है साहित्य अपने दायित्व का निर्वाह किस प्रकार पूरा करता है? तो देखो जो है दुष्प्रभावों को सामने लाकर करता है। साहित्य हमेशा दुष्प्रभावों को सामने लाता है, यानी कि साहित्य हमेशा क्या है, एक तरीके से कहा जाए समाज का आईना है। तो आईना हमेशा क्या दिखाता है? जो सामने होता है वही दिखाता है। तो समाज में जो भी दुष्प्रभाव होते हैं उनको सामने लेकर आता है, तो इसलिए इसका सही आंसर हो जाएगा बी। चलिए आगे देखते हैं। आगे तैंतालीसवां क्वेश्चन क्या कह रहा है? तैंतालीसवां क्वेश्चन कह रहा है साहित्यकार समाज के प्रति अपने उद्देश्य को कैसे परिपूर्ण करता है? तो देखो साहित्यकार जो है वो अपने समाज को कैसे अपने प्रति के अपने उद्देश्य को कैसे परिपूर्ण करेगा? साहित्यकार जो है समाज में अपनी कृतियों द्वारा आशा का संचार करता है और उत्साह एवं कार्यवाद का संदेश कर देता है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा ए वाला। चलिए देखते हैं चवालीसवां क्वेश्चन। चवालीसवां क्वेश्चन कह रहा है कि साहित्य हमें किस तरह की से पुरानी पीढ़ियों की जानकारी देता है। देखो जो साहित्य है वो हमारा पुरानी पीढ़ियों की जानकारी कैसे देता है? राष्ट्र का इतिहास, गरिमा, संस्कृत सभ्यता, पूर्वजों के विचार, अनुसंधान आदि तत्कालीन साहित्य द्वारा ही जाने द्वारा ही जाने जा सकते हैं, ठीक है। यानी कि जो भी है हमारी इतिहास से ही हम लोग ज़्यादातर जानते हैं, अपने पूर्वजों से जानते हैं, और जो भी हमें जो सांस्कृतिक सभ्यताएँ होती हैं ये इन्हीं से हम लोग जानते हैं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा बी। चलिए आगे देखते हैं।
पैंतालीसवां क्वेश्चन क्या कह रहा है? पैंतालीसवां क्वेश्चन कह रहा है कि साहित्य केवल समाज का दर्पण क्यों नहीं है? समाज का दर्पण क्यों नहीं है? अच्छा, फिर देखिए इसका जो क्वेश्चन आंसर हो जाएगा, क्योंकि साहित्य द्वारा समाज की विडंबनाओं और विसंगतियों पर प्रहार करके उसमें सुधार लाने की कोशिश की जाती है। बिल्कुल सही बात है, यही होता है। ठीक है, फिर छियालीसवां क्वेश्चन देखते हैं। छियालीसवां क्वेश्चन कह रहा है प्रस्तुत गद्यांश का सर्वाधिक उचित शीर्षक क्या है? देखो इसका साहित्य और समाज, बिल्कुल सही शीर्षक जो है यही होगा। चलिए आगे देखते हैं। फिर एक और पैराग्राफ मिलेगा आपको, क्योंकि इसमें दो पैराग्राफ आने थे हिंदी में। ठीक है, चलिए इसके भी क्वेश्चन आंसर देखते हैं क्या है। अच्छा, इधर तो पैराग्राफ ही है पूरा। चलिए क्या कह रहा है, कह रहा है गद्यांश में चरस चिरस्थायी शब्द का कौन सा विलोम शब्द प्रयुक्त हुआ है? देखो जो जो गद्यांश है हमारा उसमें चिरस्थायी शब्द जो है उसके लिए विलोम शब्द जो यूज हुआ है वो क्षणभंगुर यूज हुआ है। ठीक है, चलिए सत्य की तलाश कैसे की जानी चाहिए? जो सत्य की तलाश है वो हमें श्रद्धापूर्वक अंतः विद्यमान सत्य के मार्ग पर आगे बढ़ते हुए इस सत्य का साक्षात्कार करें, यानी कि इसका सही आंसर हो जाएगा तीसरा। फिर उनचासवां देखते हैं क्या कह रहा है। कह रहा है जिज्ञासु को सत्य व अहिंसा के पथ पर चलते समय संकटों का सामना कैसे करना चाहिए? देखो संकटों को सहते हुए नियमित नस नाश किए बिना आगे बढ़ना चाहिए। ठीक है, बिल्कुल सही बात है। जब भी हमारे ऊपर संकट आए तो हमें उनसे डरना नहीं चाहिए, हमें उनसे लड़ना चाहिए और आगे बढ़ते रहना चाहिए। यही जो है जीवन का सार है। और जो उस समय पे उनसे जो है लड़े बिना हार मान जाते हैं और वो लोग वही जीवन में हार जाते हैं। चलिए पचासवां क्वेश्चन क्या कह रहा है, सत्य और अहिंसा के मार्ग को आस की धार पर चलने के समान क्यों बताया गया है? देखिए क्योंकि सत्य और अहिंसा का मार्ग जितना सीधा है उतना ही तंग है और इस मार्ग पर चलना अत्यंत कठिन है। क्यों कठिन है? क्योंकि इस मार्ग पे चलने से क्या है ना, आप जब सत्य पे चलोगे तो आपको पीछे खींचने वाले बहुत मिलेंगे, आपके बुरे हो जाएंगे बहुत से लोग और आपको गलत कहने वाले बहुत मिलेंगे। तो इसलिए ये कहा गया है कि इसका जो मार्ग है जितना जो है सीधा दिखता है उतना तंग भी है। फिर सत्य रूपी परमेश्वर की रत्न चिंतामणियों को प्राप्त करने के लिए हम क्या कर सकते हैं? देखो उसको प्राप्त करने के लिए अंतर्निहित सच सत्य का साक्षात्कार करें। चलिए आगे देखते हैं। देखिए फिर यहाँ से हमारी जो DI स्टार्ट हुई है, ठीक है, और मैंने आपसे कहा है कि मैं DI को पूर्णतः बिल्कुल अलग से करवाऊंगा क्योंकि इसमें इतना वीडियो लंबा नहीं चाहता हूँ मैं करूँ, तो इसलिए जो भी आगे की DI है वो मैं अभी ड्रॉप कर रहा हूँ। चलिए यहाँ से देखते हैं, अभी भी DI है, इसमें और कुछ भी है। चलिए देखते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात, देखते हैं क्या है और क्वेश्चन। अभी इसमें DI ही है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं।
चलिए यहाँ से हम लोग बहत्तरवें क्वेश्चन से सॉल्व कर, करते हैं। बाकी जो DI मैथ रीजनिंग ये तीन पोर्शन में आपको बिल्कुल अच्छे से समझा के और बिल्कुल एक्यूरेट आंसर इसके आपको दूंगा। चलिए देखते हैं। लिखा है संगमरमर पर पित्रा ड्यूरा यानी कि पित्रा दूरा या रंगीन पत्थर की जड़ाई का काम के समय में हुआ है। तो ये शाहजहाँ के समय में हुआ है और सबसे ज़्यादा जो शाहजहाँ के समय में ही हुआ है, इसीलिए इसको कला का वो कुछ कहा भी गया है। आप लोग मुझे कमेंट में बताइएगा क्या कहा गया है इसको, कला प्रेमी है शायद, कुछ ऐसे ही कहा गया है। चलिए तिहत्तरवां क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहा है। निम्नलिखित में से किस युग में तांबे का पहली बार उपयोग हुआ है? तो देखिए ये हुआ था ताम्रपाषाण युग में, ठीक है। चौहत्तरवां क्वेश्चन देखते हैं। चौहत्तरवां क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित में से किस स्थान पर प्रथम बौद्ध संगीत का आयोजन किया गया था? तो जो प्रथम बौद्ध संगीत का आयोजन किया गया था वो किया गया था राजगीर में, ठीक है। चलिए और कमेंट में मुझे बताइएगा कि दूसरा और तीसरा और चौथा कहाँ किया गया था, ठीक है। चलिए पचहत्तरवां क्वेश्चन देख रहे हैं। निम्नलिखित में से कौन वह व्यक्ति है जिसका नाम देव नाम प्रिय प्रियदर्शी था? तो ये कौन थे? ये मौर्य सम्राट अशोक थे। चलिए आगे बढ़ते हैं। फिर आगे छिहत्तरवां क्वेश्चन क्या कह रहा है? छिहत्तरवां क्वेश्चन कह रहा है जब ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हुई तब भारत पर निम्नलिखित में से किसका शासन था? तब मुगलों का शासन था। इन्होंने ही भारत को जो है गुलाम बनवा दिया था लालच में। भूदान ग्रामदान आंदोलन निम्नलिखित में से किसके द्वारा शुरू किया गया था? तो ये विनोबा भावे के द्वारा शुरू किया गया था, ठीक है। जब भी कभी भूदान आपको दिखाई दे तो आप बिना कुछ सोचे समझे विनोबा भावे लगा दीजिए, क्योंकि इन्होंने ही ये भूदान के लिए जो सबसे बड़ा काम किया है वो विनोबा भावे ने ही किया है। दांडी नामक यात्रा के दौरान निम्नलिखित में से किस सामाजिक कार्यकर्ता ने गांधी जी को आंदोलन को केवल पुरुषों तक सीमित न रखने के लिए राजी किया था? तो ये कमला देवी चट्टोपाध्याय जी थी, इन्होंने ऐसा किया था। चलिए आगे देखते हैं। कह रहा है राष्ट्रवाद की पहली राष्ट्र अभिव्यक्ति निम्नलिखित में से किस क्रांति के साथ शुरू हुई थी या किस क्रांति के साथ हुई थी? तो ये अमेरिका की क्रांति जब हुई थी तभी जो है हमारी पहली राष्ट्रवाद की अभिव्यक्ति जो है उसी से स्टार्ट हो गई थी। फिर अगला क्वेश्चन देखते हैं। भारत सरकार सरकार ने निम्नलिखित में से किस अधिनियम के कारण बम्बई से सिंध प्रांत का निर्माण हुआ था? तो देखो ये भारत सरकार अधिनियम 1935 के कारण हुआ था। चलिए अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, प्रसिद्ध युद्ध का नारा चलो दिल्ली किसने दिया था? तो ये दिया था, दिल्ली चलो का नारा किसने दिया था? सुभाष चंद्र बोस ने दिया था, ठीक है। यही दिल्ली चलो का नारा है, ये चलो दिल्ली उन्होंने उल्टो उल्टा लिख दिया है जिससे बच्चा कंफ्यूज हो जाए। चलिए आगे देखते हैं।
फिर बयासी नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन जनसंख्या वित-, वितरण को प्रभावित करने वाला आर्थिक कारक नहीं है? तो कौन नहीं है? पानी की उपलब्धता। फिर तिरासी के बाद देखते हैं क्वेश्चन क्या है, विश्व की सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट के बीच स्थित है। तो ये किसके किसके बीच स्थित है? भारत और नेपाल के, ए, भारत और नेपाल बता रहा हूँ, वो नेपाल और तिब्बत के बीच में, भारत और नेपाल के बीच में नहीं है। ठीक है, चलिए निम्नलिखित में से कि, निम्नलिखित में से भारत अक्टूबर की गर्मी का मुख्य कारण क्या है? देखो उसकी मुख्य जो है, कारण जो है अक्टूबर की गर्मी का उच्च आर्द्रता से जुड़े उच्च तापमान। तो यानी कि इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ये बी वाला इसका सही हो जाएगा। भारतीय मानक समय ग्रीनविच समय जीएमटी से आगे है, तो ये साढ़े पाँच घंटे से आगे है। चलिए आगे देखते हैं। फिर छियासीवां क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से हरित क्रांति के रणनीति का हिस्सा था। ये किसका हिस्सा था? देखिए रासायनिक उर्वरक और पीड़कनाशी, उच्च उपज देने वाली किस्मों के बीच सिंचाई, हाँ ये सभी के लिए था। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। कह रहा है निम्नलिखित में से किस नदी को बिहार का शोक कहा जाता है? तो बिहार का शोक कोसी नदी को कहा जाता है। किसको? कोसी नदी को। फिर अट्ठासीवां क्वेश्चन है, भारत की पंचवर्षीय योजनाओं को अंतिम स्वीकृति निम्नलिखित में से किसके द्वारा दी जाती है? तो किसके दिए, दी, द्वारा दी जाती है? ये दी, ये दी जाती है राष्ट्रीय विकास परिषद के द्वारा। किसके? आंसर नंबर सी सही हो जाएगा इसका, राष्ट्रीय विकास परिषद के द्वारा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। किसी भी विकासशील अर्थव्यवस्था के प्रारंभिक चरणों में अधिकांश गतिविधियां क्षेत्र से संबंधित हैं। तो ये किससे संबंधित हैं? सब प्राथमिक क्षेत्र से संबंधित हैं। अधिकांश पूछा गया तो अधिकांश प्राथमिक क्षेत्र से संबंधित हैं। और कमेंट में मुझे बताइएगा कि प्राथमिक क्षेत्र जो होता है उसमें कौन-कौन सी चीज़ें शामिल की जाती हैं। ठीक है, चलिए फिर देखते हैं नब्बे क्वेश्चन क्या कह रहे हैं। नब्बा, निम्नलिखित में से कौन एक वाणिज्य बैंक नहीं है? देखो एच एस बी सी यानी कि एच एस बी सी ये हमारा वाणिज्य बैंक है, एस बी आई वाणिज्य बैंक है, आई सी आई सी आई वाणिज्य बैंक है, सिडबी सिडबी हमारा वाणिज्य बैंक नहीं है। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा सार्वजनिक क्षेत्र का उपक्रम संसद संसद के तहत एक विशेष कानून पारित करके स्थापित किया गया है? तो ये किसके द्वारा? वैधानिक नियम के तहत ये पारित किया गया है। चलिए अगला क्वेश्चन क्या है, भारत की संघ कार्यकारिणी में निम्नलिखित में से कौन शामिल नहीं है? तो देखो भारत की कार्यकारिणी की जो संघ की कार्यकारिणी होती है उसमें भारत राज्यों के मुख्यमंत्री शामिल नहीं किए जाते हैं, उपराष्ट्रपति, राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री तीन ही लोग उसमें शामिल होते हैं। चलिए आगे देखते हैं।
फिर अगला क्वेश्चन हमसे कह रहा है, तिरानवे नंबर क्वेश्चन क्या है, तिरानवे नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद भारतीय संविधान के सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना के स्थापना और गठन के बारे में, तो 124 होता है, 124, ठीक है। फिर अगला क्वेश्चन क्या है, खाली जगह के पास मौलिक अधिकार को लागू करने की शक्ति होती है, तो वो सर्वोच्च न्यायालय ही अकेला ऐसा होता है जिसके पास उसको लागू करने की शक्ति होती है। फिर पचानवे नंबर क्या है, कह रहा है कि भारत में राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग निम्नलिखित में से किस मंत्रालय के अंतर्गत आता है, तो ये गृह मंत्रालय के अंतर्गत आता है। किसमें, गृह मंत्रालय के अंतर्गत, ठीक है। फिर छियानवे नंबर क्या है, कह रहा है निम्नलिखित में से किसे किसी केंद्र शासित प्रदेश में उच्च न्यायालय स्थापित करने का अधिकार है, तो वो कौन होता है, वो संसद को ही ये अधिकार होता है, ना कि राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री और उपराष्ट्रपति, ये किसी को नहीं होता, सिर्फ संसद को ही ये अधिकार प्राप्त होता है। चलिए आगे देखते हैं। कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा वनस्पति रेशा नहीं है, तो वनस्पति रेशा कौन नहीं है, नायलॉन नहीं है। फिर कहा गया है तारों का रंग निम्नलिखित में से किस पर निर्भर करता है, तो देखो तारों का जो रंग है उसके तापमान पर निर्भर करता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। निन्यानवे नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, निन्यानवे नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी गैस ग्लोबल वार्मिंग के लिए जिम्मेदार है, तो देखो ग्लोबल ग्लोबल वार्मिंग के लिए जो गैस सबसे ज़्यादा जिम्मेदार होती है तो वो ग्रीन हाउस गैस है। फिर पूछा गया है कि निमोनिया मानव शरीर के किस अंग को प्रभावित करती है, तो देखो निमोनिया जो होता है वो फेफड़ों को प्रभावित करती है। इसमें फेफड़ों में जकड़ आ जाती है, बलगम जमा हो जाता है और सर्दी बहुत तेज़ लग जाती है, तो वो फेफड़ों को प्रभावित करती है, ठीक है। देखिए इस पेपर के मैंने सिर्फ तीन पोर्शन आपको नहीं कराए हैं, वो है मैथ, रीजनिंग और DI, ठीक है। वो उसका वीडियो मैं अभी आपको थोड़ी ही देर में बिल्कुल अच्छे तरीके से जो भी जैसा है बिल्कुल समझा के एक्सप्लेन करके उसको आपका वीडियो प्रोवाइड करा दूंगा। तब तक आप लोग इसको जो है मैच कीजिए, ठीक है। चलिए अभी मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।